नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड विधानसभा को हेमंत सरकार बना रही धर्म का अड्डा, रघुवर दास। झारखंड में हेमंत सरकार विधानसभा को भी धर्म का अड्डा बना रही है। कोई भी सरकार पंथ निरपेक्ष होने का शपथ लेती है, लेकिन इस सरकार ने सांप्रदायिक निर्णय लेकर लोकतंत्र को भी कलंकित कर दिया। ये बातें पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने कही। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने कहा कि विधानसभा में नमाज के लिए कमरा आवंटित करके भारत के लोकतांत्रिक इतिहास में वह काम किया है जो आज तक किसी भी सरकार ने नहीं किया। मौसम विभाग केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के मुताबिक बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर एरिया के प्रभावी होने से पूर्वोत्तर से बारिश के कारक नम हवा का बहाव आरंभ होगा। उन्होंने बताया कि संभावना है कि झारखंड में इसके प्रभाव से कहीं-कहीं भारी बारिश हो। राज्य के दक्षिणी, मध्य और उत्तर पूर्वी भाग में दो तीन दिन तक मौसम में बदलाव के संकेत हैं। बताया कि सोमवार और मंगलवार को राज्य के सभी इलाकों में आसमान में बादल छाए रहेंगे। इस दौरान हल्के से मध्य दर्ज की और कहीं-कहीं बूंदाबांदी के बीच में गर्जन और वज्रपात की भी आशंका है। स्कूल खोलने की मांग को लेकर मुख्यमंत्री से मिलेगा पासवा। शिक्षक दिवस के मौके पर private school and children welfare association Paswa Jharkhand इकाई की बैठक कांके स्थित new Oxford public school Budhi Bagi में हुई। शिक्षकों ने स्कूल बंद रहने के कारण उत्पन्न स्थिति पर चिंता जताई। शिक्षकों ने कहा कि अब जब स्थिति सामान्य हो गई है तब भी स्कूल नहीं खोले जा रहे हैं। जल्द इस पर फैसला नहीं लिया गया तो अधिकांश प्राइवेट स्कूल बंद हो जाएंगे। बता दें, पासवा राज्य इकाई ने 11 सितंबर को शिक्षक सम्मान दिवस समारोह का आयोजन करने का निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री आज गढ़वा पलामू के विद्युत सब स्टेशनों का करेंगे उद्घाटन शिलान्यास। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को रांची के प्रोजेक्ट भवन के नए सभागार से ऊर्जा संचरण निगम लिमिटेड की विभिन्न संचरण परियोजनाओं का उद्घाटन व शिलान्यास करेंगे। इस अवसर पर भागोडी सब स्टेशन का उद्घाटन होगा और भवनाथपुर एवं छतरपुर के ग्रिड सब स्टेशन का शिलान्यास किया जाएगा। बता दें, यह जानकारी ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव अविनाश कुमार ने दी। उन्होंने बताया कि गढ़वा के भागोडी के एक सौ बत्तीस बाई तैंतीस केवी ग्रिड सब स्टेशन की क्षमता 100 एमवीए है, यह बनकर तैयार है। ग्यारहवीं जूनियर महिला हॉकी नेशनल चैंपियनशिप का सिमडेगा में होगा आयोजन। अक्टूबर महीने में झारखंड के सिमडेगा में ग्यारहवीं जूनियर महिला हॉकी नेशनल चैंपियनशिप का आगाज होगा। नेशनल चैंपियनशिप में महिला हॉकी खिलाड़ी अपना हुनर दिखाएंगी। दूसरी ओर झारखंड की दो ओलंपियन बेटी निक्की प्रधान व सलीमा टेटे के साथ निक्की के शुरुआती कोच दशरथ महतो और सलीमा के शुरुआती कोच प्रतिमा बरवा को सम्मानित भी किया गया। बता दें, तारिणी कुमारी को इस साल झारखंड का बेस्ट महिला कोच घोषित करते हुए उन्हें भी सम्मानित किया गया।
संविधान के खिलाफ है विधानसभा के नमाज कक्ष। झारखंड विधानसभा परिसर में नमाज अदा करने के लिए अलग कमरा आवंटित किए जाने पर घमासान मचा है। बता दें, नमाज कक्ष आवंटित करने पर विपक्ष में बैठी भाजपा भी अब विधानसभा परिसर में मंदिर के लिए जगह देने की मांग कर रही है। ऐसे में सवाल उठता है कि सांसद या विधानसभा परिसर में किसी धार्मिक गतिविधि को इजाज़त देना क्या संविधान सम्मत है। बता दें, विशेषज्ञों की माने तो विधानसभा में धार्मिक गतिविधियां या धार्मिक निर्माण की इजाज़त नहीं दी जा सकती। राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित शिक्षक मनोज बोले, बच्चे पढ़ लिख कर कुछ हासिल करें। शिक्षक दिवस पर पूर्वी सिंहभूम के जमशेदपुर स्थित हिंदुस्तान मित्र मंडल मिडिल स्कूल के शिक्षक मनोज कुमार सिंह को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कोविड काल में बच्चों को इनोवेटिव शिक्षा देने के लिए सम्मानित किया। बता दें, यह सम्मान उन्होंने रांची के नेपाल हाउस में ऑनलाइन ग्रहण किया। कार्यक्रम के बाद मनोज कुमार सिंह ने कहा कि उनके लिए सबसे बड़ी गुरुदक्षिणा यह है कि उनके बच्चे पढ़ लिख कर कुछ हासिल करें। यह उनके लिए गर्व का विषय है कि देश के प्रथम नागरिक के हाथों सम्मानित होने का मौका मिला है। भाजपा ने किया प्रदर्शन, सरकार को चेताया। झारखंड विधानसभा भवन में नमाज कक्ष आवंटित किए जाने का तीव्र विरोध हो रहा है। बता दें, रविवार को भाजपा इसके खिलाफ सड़कों पर उतरी। राज्य के सभी जिलों में पार्टी कार्यकर्ताओं ने मुख्यमंत्री और विधानसभा अध्यक्ष का पुतला फूंका। बता दें, सोमवार को भाजपा विधायक विधानसभा के भीतर इस मसले को उठाएंगे तो वहीं पार्टी कार्यकर्ता सभी जिला में धरना व प्रदर्शन भी करेंगे। विरोध प्रदर्शन आगे भी चलता रहेगा। राज्यपाल ने दी शिक्षक दिवस की शुभकामनाएं। राज्यपाल रमेश बैस ने पूर्व राष्ट्रपति एवं महान दार्शनिक व शिक्षाविद भारत रत्न डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की जयंती पर उन्हें नमन करते हुए उनके प्रति अपनी श्रद्धा सुमन अर्पित की है। उन्होंने देश व समाज को मार्गदर्शन प्रदान करने वाले सभी शिक्षकों व गुरुजनों को शिक्षक दिवस की हार्दिक बधाई व शुभकामनाएं दी है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 133 है। भारत में उनचालीस हज़ार पाँच सौ सत्रह नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख निन्यानवे हज़ार तेईस है। आज अनुपूरक बजट और मुख्यमंत्री प्रश्नकाल। विधानसभा में मानसून सत्र के दौरान 6 सितंबर को सरकार की ओर से प्रथम अनुपूरक व्यय विवरणी पेश की जाएगी। इसके अलावा मुख्यमंत्री प्रश्नकाल भी होगा। इसमें विधायक मुख्यमंत्री से नीतिगत सवाल पूछ सकते हैं। बता दें कि विधानसभा सत्र के दौरान हर सोमवार को मुख्यमंत्री प्रश्नकाल के लिए समय निर्धारित करने की परंपरा है। झारखंड में सिविल सेवा परीक्षाओं के लिए एडमिट कार्ड जारी। झारखंड लोक सेवा आयोग ने सातवीं, आठवीं, नौवीं और दसवीं सिविल सेवा परीक्षाओं को लेकर एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। परीक्षा आगामी उन्नीस सितंबर से दो पालियों में होगी। आयोग में कुल दो सौ बावन पदों के लिए पूरे राज्य में तीन लाख उनहत्तर हज़ार तीन सौ सत्ताईस अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हो रहे हैं। इसके लिए पूरे राज्य में ग्यारह सौ दो परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। वहीं रांची में उनासी हजार छः सौ सड़सठ अभ्यर्थियों के लिए एक सौ संतानवे परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। तालाबों में ऑक्सीजन की ऑनलाइन मॉनिटरिंग। झारखंड में मछली पालन किए जाने वाले तालाबों में उपलब्ध रसायन, ऑक्सीजन लेवल व खरपतवार की जानकारी अब ऑनलाइन मिलेगी। बता दें इसकी मॉनिटरिंग भी ऑनलाइन की जाएगी। इसके लिए तालाबों में इंटरनेट ऑफ थिंग्स तकनीक का इस्तेमाल होगा। पहले चरण में राजधानी के दो तालाब सहित अन्य जिलों के तालाबों में इस तकनीक का उपयोग होगा। इसके लिए एजेंसी का चयन किया जाएगा। गुमला जिले में कोरोना वॉरियर्स सम्मानित। गुमला शहर के स्टार डीपीएस स्कूल गोकुल नगर में रविवार को शिक्षक दिवस के मौके पर विभिन्न क्षेत्रों में काम करने वाले कोरोना वॉरियर्स को सम्मानित किया गया। कोरोना वॉरियर्स सम्मान समारोह में पत्रकार, police, डॉक्टर, स्वास्थ्य विभाग, शिक्षक संस्थान, व्यापारी, समाज सेवियों ने बेहतर काम किया है। इनमें से सर्वश्रेष्ठ काम करने वाले लोगों को कोरोना वॉरियर्स के रूप में सम्मानित किया गया। रांची के कंटाटोली फ्लाईओवर के डीपीआर को मुख्यमंत्री ने दी स्वीकृति। रांची के कंटाटोली फ्लाईओवर के डीपीआर को स्वीकृति मिल गई है। राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इसकी मंजूरी दे दी है। अब नए डिजाइन पर फ्लाईओवर का निर्माण होगा। बता दें इससे पूर्व कई बार कंटाटोली फ्लाईओवर का निर्माण कार्य रुका है। निर्माण कार्य रुकने से फ्लाईओवर के लिए सिर्फ खुदाई हुई है। इससे सड़क पर जगह जगह गड्ढे भी हो गए हैं। रिम्स मेडिकल कॉलेज में रैंकिंग। रांची के रिम्स मेडिकल कॉलेज में एक बार फिर रैंकिंग का मामला सामने आने की बात कही जा रही है। इसके बाद प्रबंधन ने पूरे हॉस्टल परिसर में सुरक्षा कर्मियों की तैनाती बढ़ा दी है। police को भी मौके पर बुलाकर मामला शांत कराया गया। बताया जा रहा है कि 2019 के छात्रों ने 2020 बैच के छात्रों के साथ बीती रात रैंकिंग की। इसके बाद मामला तूल पकड़ता गया और रविवार को दोनों सत्र के छात्रों के बीच मारपीट की नौबत आ गई। झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 में 36 सीटों पर लड़ेगा राजद। झारखंड प्रदेश राष्ट्रीय जनता दल की शनिवार को पार्टी कार्यालय में हुई बैठक में पार्टी को मजबूत करने के लिए कार्यकर्ताओं और जिला प्रभारियों को जिम्मेदारी दी गई। प्रदेश अध्यक्ष अभय कुमार सिंह ने छह महीने में संगठन को मजबूत करने पर जोर दिया और कहा कि 2024 के चुनाव में राजद 36 सीटों पर चुनाव की लड़ेगा, इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। तीन दिवसीय झारखंड दौरा पर आ रहे आरएसएस मोहन भागवत। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक डॉक्टर मोहन भागवत झारखंड के तीन दिवसीय दौरे पर आ रहे हैं। इस दौरान संघ के पदाधिकारियों के साथ झारखंड में शाखाओं की स्थिति, शाखा विस्तार, कोरोना काल में स्वयंसेवकों द्वारा किए गए सेवा कार्य, कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर को देखते हुए संघ एवं अनुषांगिक संगठनों की ओर से की जा रही तैयारी आदि विषयों पर चर्चा करेंगे।
पारा शिक्षकों के हित में होगी नियमावली। पारा शिक्षकों के स्थायीकरण को ले राज्य सरकार की ओर से तैयारी की जा रही नियमावली का झारखंड राज्य प्रशिक्षित पारा शिक्षक संघ ने स्वागत किया है। साथ ही उम्मीद जताई है कि नियमावली पारा शिक्षकों के हित में ही होगी। बता दें, रविवार को बोड़ो में आयोजित संघ की राज्य कार्यकारिणी की बैठक में गिरिडीह के अलावा सभी जिलों से जुटे पारा शिक्षकों ने नियमावली को लेकर गहन विचार विमर्श किया। साथ ही इसे स्वीकार करने की बात कही। उन्होंने कहा कि लंबे संघर्ष के बाद सरकार नियमावली बना रही है। एक दो दिनों में इसका प्रारूप संघ का उपलब्ध करा दिया जाएगा। इसमें यदि किसी बिंदु पर आपत्ति होगी तो आपत्ति जताते हुए इसे स्वीकार कर लिया जाएगा। नीरा यादव झारखंड के नए विधानसभा भवन में नमाज पढ़ने के लिए अलग कमरा आवंटित किए जाने का मामला राजनीतिक तूल पकड़ता जा रहा है। बता दें, अब प्रेस वार्ता कर विधायक डॉक्टर नीरा यादव ने राज्य सरकार पर तुष्टीकरण की राजनीति करने का गंभीर आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि जब तक कमरा आवंटन के आदेश को वापस नहीं लिया जाएगा, भाजपा का विरोध जारी रहेगा। गुमला जिला हॉकी खेल की नर्सरी है। बता दें, यहाँ से कई खिलाड़ी निकले जो राज्य से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक का नाम कमाया। बता दें, आज से पंद्रह साल पहले हॉकी खेल में गुमला जिला की तूती बोलती थी, लेकिन आज ग्राउंड के अभाव में खेल प्रतिभा कुंठित हो रही है। गुमला में हॉकी खेलने लायक ग्राउंड नहीं है, जिस कारण खिलाड़ी खेल का अभ्यास बेहतर तरीके से नहीं कर पा रहे। बता दें, 2005 में हॉकी खेल को बढ़ावा देने के लिए कला संस्कृति खेल कूद एवं युवा कार्य विभाग झारखंड सरकार द्वारा संत इग्नासियुस हाई स्कूल के कुछ जमीनों को अपने अधीन लेकर इसमें एस्ट्रोटर्फ का निर्माण किया गया था। यहाँ हॉकी खेल के लिए सभी सुविधाएँ देनी थी, लेकिन सिर्फ ग्राउंड बनाकर छोड़ दिया गया। झारखंड के गुमला जिले के रायडीह प्रखंड के सुदूरवर्ती ग्राम सुगाकाटा को लोहरदगा के सांसद सुदर्शन भगत ने आदर्श ग्राम घोषित किया है। बता दें, इस मौके पर रविवार को वन सब्जी महोत्सव का भव्य आयोजन किया गया। इस आयोजन में ग्रामीणों ने उत्साह के साथ भाग लेते हुए 50 से ज़्यादा वन सब्जियों को एकत्रित किया और उन्हें सुरुचिकर एवं परंपरागत तरीकों से पकाया। बता दें, जैव विविधता आधारित इस परंपरागत आयोजन के मुख्य अतिथि लोहरदगा के सांसद सुदर्शन भगत थे। धन्यवाद।